नमस्कार। आज एनआईओएस के Community Health Training Programme में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप जानते हैं कि NIOS का ये प्रोग्राम बहुत इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है। Community Health Training Programme में हमारे जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनके लिए एक ऐसी जानकारी, एक ऐसी ट्रेनिंग जिसके लिए उनके लिए ये कार्यक्रम स्पेशली चलाया गया है NIOS के माध्यम से और पूरे देश में ये कार्यक्रम चल रहा है। स्पेशली यदि हम बिहार राज्य की बात करें तो ख़ास तौर से बिहार राज्य में इस समय सेकंड बैच में करीबन तीस हज़ार स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण देने की तैयारी इस समय चल रही है। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा देश है इसमें स्पेशली हम तीन जो मौसम हैं हमारे अलग-अलग उनको हम जानते हैं, ख़ास तौर से गर्मी जिसे ग्रीष्म कहते हैं, और शीतकाल जिसे ठंड का मौसम कहते हैं, और वर्षा काल। तो तीन मौसमों को हम ख़ासतौर से जानते हैं और इनके आने जाने के समय में अक्सर लोग बीमार होते हैं। न केवल इतना है बल्कि जब वर्षा काल होता है पूरा देश में जिस समय जगह-जगह पानी भर जाता है, बाढ़ आ जाती है, आपदाएँ शुरू हो जाती हैं और प्राकृतिक आपदाओं के समय में जो गांव हैं बहुत दूर दूर तक ग्रामीण जो क्षेत्र हैं उनके संपर्क जो हैं शहरों से कट जाते हैं। स्वास्थ्य विभाग और स्वास्थ्य से संबंधित जो फर्स्ट एड है वो तक उनको नहीं पहुंच पाती। ऐसे समय में बहुत ही आवश्यक और बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाते हैं ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता, जो कि हमारे स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत बहुत आवश्यक हैं। आज इसी कार्यक्रम पर हम चर्चा करेंगे कि प्राकृतिक आपदाओं के प्रबंधन में स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं का महत्व, उनकी उपयोगिता। ये हमारा सौभाग्य है कि आज हमारे साथ इस कार्यक्रम पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं स्टूडियो में डॉक्टर डीसी मिश्रा, जो वरिष्ठ शल्य चिकित्सक हैं और गोपाल हॉस्पिटल पटना से आप वहाँ के निदेशक हैं। मैं उनका स्वागत करता हूँ। आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। साथ ही हमारे साथ उपस्थित हैं डॉक्टर निधि गर्ग, आप सहायक प्रोफेसर हैं और फिजिशियन हैं दिल्ली में। मैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ।
नमस्कार।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
नमस्कार।
आ, सबसे पहले मैं इस चर्चा को शुरू करूं, मैं सबसे पहले, चूँकि ये कार्यक्रम भी हमारा बिहार में ये सेकंड बैच के लिए जैसा मैंने बताया कि उनकी जो ट्रेनिंग है शुरू होने जा रही है, प्रशिक्षण उनका शुरू होने जा रहा है, तो इस समय जो हालात हैं, क्योंकि वर्षा काल में अक्सर बहुत सारे हमारे देश के ऐसे राज्य हैं जहां वर्षा की वजह से बाढ़ आ जाती है, विकट समस्या होती है, संपर्क तक कट जाता है ग्रामीण क्षेत्रों का। तो ऐसे समय में डॉक्टर डीसी मिश्रा जो हैं वो कुछ चर्चा करके बताएँगे कि बिहार की स्थिति किस तरह की गंभीर होती है। सर,
वर्षा काल में बिहार तो खास करके, खासकर उत्तर बिहार का जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र में बाढ़ सबसे ज़्यादा परेशान करती है। वहाँ की उस क्षेत्र में बहने वाली नदियाँ, गंडक, कोसी, ये बागमती, ये सब फैल जाती है और आसपास के गाँव को प्रभावित करते हैं। गाँव में पानी भर जाता है, आने जाने का रास्ता कट जाता है, हाईवे कट जाते हैं और लोग परेशान होते हैं। ये परेशानी यहीं तक सीमित नहीं रहती है कि पानी आ गया और भर गया, छत पर ये हो गया, घर गिर गया, मकान गिर गया। परेशानी तो उसके बाद शुरू होती है। बाद इस अर्थ में शुरू होती है कि मकान तो गिरने वाला वो बन जाता है, लेकिन तब तक आसपास के जल जमाव से अनेक बीमारियाँ, जल जमाव के कारण जो सामान सड़ जाता है उस सड़ांध के कारण अनेक बीमारियों का जन्म होता है। और हमारे पास जानते हैं कि खास करके बिहार में डॉक्टरों की कमी बहुत ज़्यादा है। इतने चिकित्सक नहीं हैं कि हर जगह आपदा के समय वहाँ मौजूद हों, अस्पतालों में भी मौजूद हों, वहाँ भी मौजूद हों। अभी मुजफ्फरपुर में जापानीज इंसेफ्लाइटिस और दूसरे कारण से जो बच्चे मरे वहाँ पे, अब डॉक्टरों ने पूरी जोड़ लगाई, लेकिन अब डॉक्टर उतने थे नहीं, लोग करते तो क्या करते, बड़ी परेशानी हुई। ऐसे क्षेत्र समय में जबकि बीमारियों का अचानक बाढ़ आ गया, पानी के बाढ़ के साथ साथ बीमारियों का बाढ़ अचानक आ गया हो, महामारी का बाढ़ आ गया हो, तो इन महामारियों के प्रबंधन में हमारे स्वास्थ्यकर्ता अपनी भूमिका बहुत अच्छी तरह अदा कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले तो बीमारियों का पहचानना, हर जितने बीमार मरीज हैं उन मरीजों को चिकित्सक के पास ले जाइए, उनका डायग्नोसिस करवाइए, करते करते बहुत समय भी लग सकता है, उतने चिकित्सक नहीं है। लेकिन स्वास्थ्य कार्यकर्ता लक्षणों के आधार पर उन्हें अलग कर सकते हैं, अलग करके उन्हें डॉक्टर के पास पहुंचाने की ये कर सकते हैं। जैसे हैजा है और कितनी सारी बीमारियां हैं जो इस बीच में हो सकती है वहाँ पे, तो ये सब चीज़ों में पहचान करके चिकित्सक के पास पहुँचा सकते हैं। चिकित्सक के दिए गए निर्देशानुसार दी गए एडवाइस को वो पूरा करने में मदद कर सकते हैं, जो अस्पताल के कर्मचारी हैं उनके साथ मिल करके। प्लस जब वो वहाँ से गांव में चले गए, चूँकि अस्पताल की भी तो एक सीमा है और वहाँ के अब रेफरल हॉस्पिटल है तो ज़्यादा से ज़्यादा तीस मरीज को वहाँ एडमिट कीजिएगा और पीएचसी वगैरह पर एक दो मरीज एडमिट रहेंगे, तो इतने अस्पताल में तो रख नहीं सकते, तो उनको जब घर में भेज देते हैं तो वहाँ भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता उनके घर में इंजेक्शन और दूसरी दवाइयों का, उनके उपचार का, उनके प्राथमिक उपचार का, ये सबका प्रबंध कर करके मरीजों की जान भी बचा सकते हैं, उन आपदाओं को फैलने से भी रोक सकते हैं, प्रिवेंटिव मेजर्स को लागू करने करवाने में मदद भी कर सकते हैं और इस तरीके से ये पूरा कार्यक्रम सफल करने में मदद करेंगे।
और डॉक्टर साहब आपने बिल्कुल सही कहा और निश्चित रूप से जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। और जैसा आपने बताया कि बहुत ही संख्या जो है कम होती है चिकित्सकों की, डॉक्टर्स की, और पीएचसीज में भी एक लिमिटेशन है और एफआरयूज में भी एक लिमिटेशन है कितने पेशेंट्स को भर्ती किया जा सकता है। तो ये बात आपने बिल्कुल ठीक कही, और यदि भर्ती कर लिए तो उनमें से जो लोग ठीक होंगे उनको भी फिर धीरे-धीरे करके वापस आना होता है, वहाँ भी उनका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट चलना होता है। तो निश्चित रूप से स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका और महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि जब वो वहाँ से हॉस्पिटल से भी आते हैं तब भी उन्हें 10-5 दिन और स्वस्थ होने में लगते हैं, और उस समय की जो देखभाल है वो स्वास्थ्य कार्यकर्ता बहुत ही आराम से कर पाते हैं। इस समय में स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका वास्तव में और महत्वपूर्ण हो जाती है। जहाँ बाढ़ की बात है, बाढ़ से संबंधित जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि बाढ़ आती है तो बाढ़ आना तो अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती है ही, उसका सामना करना, उससे मकान गिरे, जनधन का हानि हुई, बहुत सारे पशु मरे, और वो जब पशु मर जाते हैं, जो सड़न होती है वहाँ बहुत सारे बैक्टीरिया, वायरस और फंजाई इनसे संबंधित होने वाले विभिन्न रोग जो हैं वो हो जाते हैं। तो उन रोगों को ठीक से जांचना, देखना, उनसे होने वाली बीमारियों को उनके सिम्टम्स के आधार पर देखना, और जो गंभीर बीमारियां हैं उनको तुरंत जो है पेशेंट को पीएचसी तक रेफ़र करना, एफआरयू तक उनको रेफ़र करना, अच्छे हॉस्पिटल्स में रेफ़र करना, ये जो है स्वास्थ्य कार्यकर्ता का वाकई बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो डॉक्टर साहब, इस तरह की जब चीज़ें होती हैं तो क्या मतलब, जैसे डॉक्टर आजकल कई बार सुनने में आता है कि वो स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं का विरोध करते हैं, वो कहते हैं कि नहीं ये जो है डॉक्टर बन जाएंगे। इसके संदर्भ में अभी भी हमारी भारत सरकार ने भी एक विशेष रूप से, क्योंकि आवश्यकता तो है ही, ये कोई डाउट वाली बात नहीं है। आज चूँकि ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ पर संपर्क कटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में जो पहुँच से बाहर है स्वास्थ्य विभाग के, उन क्षेत्रों में चिकित्सकों की कमी तो है ही और मेडिकल फर्स्ट एड की भी वहाँ पर कमी है। ऐसे समय में क्या स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका महत्वपूर्ण नहीं हो जाती? हमारी भारत सरकार इस संदर्भ में क्या कहती है, डॉक्टर साहब अब इसके बारे में कुछ बताएंगे।
देखिए, इस संबंध में अभी नया जो एनएमसी बिल आया है, उस बिल में बहुत सारे भ्रम हैं, जो भ्रम हमारे आईएमए वाले चिकित्सकों के पास भी है और जो हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनके साथ भी है। भ्रम इस बात का था, जिससे अभी हाल में हमारे सरकार ने इसको क्लियर किया है कि भ्रम की स्थिति नहीं रहनी चाहिए। भ्रम ये था कि यहाँ डॉक्टरों की चूँकि बहुत कमी है, इसलिए जो काम करने वाले आरएमपी लोग हैं उनको एक ब्रिज कोर्स की तरह करवा करके और उनको डॉक्टर बना दिया जाए। तो ये भ्रम डॉक्टरों के बीच में था कि ऐसा कुछ सरकार करने जा रही है, लेकिन इसे हमारे माननीय मंत्री जी ने क्लियर किया है कि नहीं, उन्हें चिकित्सक का पद नहीं दिया जाएगा, बल्कि बल्कि वे चिकित्सक के सहायक के रूप में स्वास्थ्य कार्यकर्ता काम करेंगे। इस भ्रम को दूर कर लेना चाहिए और ये भ्रम उन ग्रामीण चिकित्सक के नाम से जो लोग स्वास्थ्य कार्यकर्ता का ये कर रहे हैं, उनके दिमाग में भी ये भ्रम नहीं रहनी चाहिए कि उन्हें चिकित्सा कार्य करना है, वो चिकित्सा की सहायता करनी है।
मतलब वो पूर्ण, पूर्णतः वो, पूर्णतः वो डॉक्टर नहीं अपने आप को मान के चले, वो पूर्णतः चिकित्सक नहीं है,
हाँ, नहीं माने, लेकिन उनकी सहायक, एक सहायक की भूमिका भी कम नहीं होती है। सहायक की भूमिका एक चिकित्सक से कम नहीं होती है। चिकित्सक चीज़ों को एक्यूरेसी से और पूर्णता से करते हैं जो ये नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसके लिए लंबी पढ़ाई, लंबी ट्रेनिंग, लंबी चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो इस भ्रम को डॉक्टर भी हटा लें कि उन्हें कोई चिकित्सक का पद दिया जा रहा हो, ऐसा नहीं है, ताकि ऐसा ना हो कि वो लोग पास करके आएँ और जो डॉक्टर हैं सबको सबको एक तरह से स्थान दिया जाए, ऐसा, ऐसी स्थिति न हो।
अपने आप को डॉक्टर समझे। बिल्कुल जी जी।
तो ये बात भ्रम उनको भी हटा लेना चाहिए और स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को भी ये भ्रम हटा लेना चाहिए। हमेशा उन्हें चिकित्सक के सलाह के अनुसार, उनकी अनुमति से, उनके बताए हुए रास्ते पर चल करके ही चिकित्सा, रोगियों की चिकित्सा में सहायक की भूमिका अदा करनी है।
और डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पर आपको इंटरप्ट करना चाहूँगा और मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि एक वो समय था जब हम आरएमपी करके सुनते थे। आरएमपी मीन्स होता था रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर, और जिन्होंने अच्छी जो डॉक्टर्स होते थे उनके साथ में चिकित्सा का काम किया होता था, वो सरकार जो है उनको शायद एक्सपीरियंस के आधार पर रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के रूप में एक सर्टिफिकेट देती थी और वो चिकित्सा कार्य कर सकते थे। तो उस समय हालांकि ये अभी प्रावधान नहीं है और इसको सरकार ने ख़त्म कर दिया है, इससे बिल्कुल अलग है ये जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता है, ये तो ये भी नहीं है, तो कायदे में इनका विरोध तो नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से। और मुझे लगता है कि जो हमारे विरोधी चिकित्सक हैं या आईएमए से संबंधित जो लोग हैं, उनको ये जानना चाहिए कि ये आपके लिए बैकबोन का काम कर रहे हैं। आप जहाँ भी बैठे हैं, चाहे आप शहर में बैठे हैं या आप ग्रामीण क्षेत्र में बैठे हैं, जहाँ भी आप बैठे हैं, आपके लिए ये उन पेशेंट्स को जो बहुत सीरियस होंगे और जिनकी स्थिति बहुत गंभीर होगी, उनको हर तरह से ये सपोर्ट दे करके आपके पास लाने का काम करेंगे, उनको रेफ़र करके आपके चिकित्सालयों में भेजेंगे। तो उन्हें मेरे ख्याल से चिंता करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है।
इसमें चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है।
जी।
कभी कभी जब भ्रम की स्थिति होती है तो चिंता वाली बात होती है, भ्रम की स्थिति न हो तो चिंता जैसी कोई बात नहीं रहती है। चिकित्सकों के चिंता की एक वजह ये भी थी कि एमसीआई को डिजॉल्व कर दिया गया था और नया ये एनएमसी बिल लाया गया था, उसके साथ भी बहुत सारी चीज़ें थी, कई परेशानियाँ थी, उसमें चिकित्सकों का डोमिनेंस कम हो गया था। तो ये सब मिला जुला के कई परेशानी उसी बीच में ये बात भी आ गई थी। और जो भी आपने कहा ना, आरएमपी का सर्टिफिकेशन पहले का होता था, पहले एक छोटा कोर्स हुआ करता था जिसमें एलएमपी की डिग्री मिलती थी। वो तीन साल का कोर्स होता था, इंटर्नशिप के इंक्लूड करते, लाइसेंस्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर एलएमपी की डिग्री मिला करती थी, जो बंद हो गया है, आज कई सालों से वो बंद हो गया है। तो अब वो जो जिन लोगों को मिल गया था उन लोगों के लिए क्या प्रावधान सरकार का है, ये ठीक ठीक तो मुझे भी नहीं मालूम कि उनका क्या प्रावधान है। लेकिन प्रैक्टिस का जहाँ तक सवाल है, वैसे सारी आरएमपी की डिग्री को अब अवैध घोषित कर दिया गया है। ये जो चिकित्सक हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो यहाँ से निकलेंगे, इन्हें अगर चिकित्सक का ये नहीं, एक्चुअली ये भ्रम पैदा कैसे हुआ कि इन्हें ग्रामीण चिकित्सक ग्रामीण चिकित्सक की बात कही गई, तो लोगों के बीच में ये भ्रम बैठ गया। और कुछ भ्रम जो लोग जिन्होंने एडमिशन लिया था उन लोगों ने भी ये फैलाया कि हम लोग अब ग्रामीण चिकित्सक हो गए, अब हम चिकित्सक हो गए टाइप की बात। इससे ये भ्रम को बल मिला और लोगों को लगने लगा कि गांव में तो ऐसे भी जो लोग, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने स्वास्थ्य कार्यकर्ता की ट्रेनिंग नहीं ली है फिर भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, कहीं कोई ट्रेनिंग नहीं लिया है फिर भी प्रैक्टिस कर रहे हैं वहाँ पे। तो ये एक बड़ी समस्या है सरकार के लिए भी कि अनट्रेंड लोग कितना सारा काम कर रहे हैं, अबॉर्शन कर रहे हैं, छोटे छोटे ऑपरेशंस कर रहे हैं, कितनी सारी चीज़ें कर रहे हैं, और जिसके चलते मरीजों को बड़ी नुकसान भी हो रहा है। तो ये चिकित्सकों के लिए भी परेशानी की बात थी। बाद में चिकित्सकों को लगा कि ग्रामीण चिकित्सक की ये डिग्री लेने के बाद ये लोग तो और भी काम करेंगे, तो ये भ्रम की स्थिति थी।
जी।
इस भ्रम को हम हमारे NIOS अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में इस भ्रम को दूर कर सकती है सरकार कह करके भी, और जो ग्रामीण चिकित्सक यानी कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता की जो ट्रेनिंग ले रहे हैं उन्हें भी बार बार इस बात का स्मरण दिला करके इस भ्रम को दूर करना चाहिए कि आप चिकित्सक नहीं हैं, आप चिकित्सा चिकित्सकों के सहायक हैं और इस सहायता के द्वारा आप चिकित्सक की कैपेसिटी, काम करने की क्षमता को बढ़ा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ों में जहाँ चिकित्सक की उपलब्धता नहीं है, उस उपलब्धता को दूर करके और चिकित्सक का हेल्थ डिपार्टमेंट के लोड को आप कम कर रहे हैं, इस वर्क लोड को कम करके आप सहायक हैं, लेकिन आप चिकित्सक नहीं हैं, इस बात को ये है। बल्कि ये ग्रामीण चिकित्सक शब्द जो आया है, इस शब्द को से अगर चिकित्सक को हटा करके ग्रामीण स्वास्थ्य कार्यकर्ता अगर रखा जाए तो इस भ्रम की स्थिति को काफ़ी हद तक दूर किया जा सकता है।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत उचित कहा कि ये ग्रामीण चिकित्सक की बजाय ग्रामीण स्वास्थ्य कार्यकर्ता या स्वास्थ्यकर्ता तो हैं ही, इनको हम चाहे मल्टीपर्पज़ कहें या फिर साधारण स्वास्थ्य कार्यकर्ता कहें, हम कह सकते हैं इनको। और ये भी बिल्कुल बड़ा स्पष्ट आपने बताया कि ये चिकित्सा का कोई ऐसा बड़ा काम नहीं करेंगे, बल्कि बहुत सारी ऐसी स्थितियाँ हैं, जैसे कि ऐसी स्थिति में जहाँ बाढ़ आई हुई हो, जहाँ संपर्क कट गया हो, बिल्कुल चिकित्सा विभाग से कहीं किसी तरह से संपर्क नहीं हो सकता हो, और जहाँ पे बीमारियाँ फैल रही हों, वहाँ पे यदि ये लोग नहीं हो तो ये भी निश्चित है कि बहुत जन धन की हानि हो सकती है, बड़ी परेशानी हो सकती है, और ऐसे समय में स्वास्थ्य कार्यकर्ता निश्चित रूप से बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। तो इनका होना समाज में उतना ही आवश्यक है जितना कि चिकित्सक। तो इनकी उपयुक्तता जो है वो कहीं कम नहीं है। और ये जैसा कि बताया, आपातकालीन स्थिति में ये जो भी इनके लिए आवश्यक चिकित्सीय जो कार्य जो इनके सीमा में आता है वो उतना कर सकते हैं और इमीडिएट उसको फर्स्ट एड दे करके उसको रेफ़र करेंगे। ये इनका ख़ास तौर से प्रावधान है प्रशिक्षण में भी। तो ये सबको समझना चाहिए, मेरे ख्याल से जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनको भी जानना चाहिए। मैं यहाँ डॉक्टर निधि गर्ग हमारे साथ बैठी हुई हैं, चूँकि आप प्रैक्टिशनर भी हैं और आप दिल्ली में हैं। दिल्ली की स्थिति को देखते हुए जो अगर हम बात करें कि दिल्ली तो हमारी कैपिटल है हमारे कंट्री की, तो इस हमारी कैपिटल में भी क्या कुछ ऐसे स्थान हैं, क्या ऐसे कुछ क्षेत्र हैं जहाँ पर स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की ज़रूरत है और स्वास्थ्य कार्यकर्ता काम करते हैं या कर सकते हैं, या क्या इस समय की पोजीशन है, आप क्या देखते हैं इस बारे में?
हाँ जी सर, दिल्ली में भी, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र तो दिल्ली में भी हैं और दिल्ली में भी जितने बड़े हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे डॉक्टर्स के पास लोड बहुत ज़्यादा है। आप देखते होंगे कि जितने सरकारी हॉस्पिटल्स हैं इनमें कितने ज़्यादा मरीज़ आते हैं, क्योंकि दिल्ली एक राजधानी है, भारत की राजधानी है, तो यहाँ पर दूसरे राज्यों से भी जो मरीज़ हैं वो अपना इलाज कराने के लिए आते हैं। तो इस समय में ज़रूरी हो जाता है कि जो हमारे दिल्ली के ग्रामीण क्षेत्र हैं, जो कि आपके बॉर्डर्स पे हैं, हरियाणा के, यूपी के, तो वहाँ के जहाँ पर उनको चिकित्सा सुविधाएँ अच्छे से नहीं मिल पाती है या वो भी जो हैं दूरी की वजह से जो मेन हॉस्पिटल्स हैं उसमें नहीं जा पाते हैं, तो स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो हैं उन्हें अवेयर करके, जागरूक करके उनकी मदद कर सकते हैं और उन्हें बता सकते हैं कि वो किस हॉस्पिटल में जाएं या किस चिकित्सक के पास जाएं ताकि उनका समय कम से कम बर्बाद हो और एक चिकित्सक को भी पता चल पाए कि उनको कौन से मरीज़ देखने हैं या वो आ, उनके पास भी लोड कम हो। अगर छोटी छोटी बीमारियों के लिए भी लोग बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में जाएंगे तो वहाँ पे जो विशेषज्ञ हैं उनके ऊपर अननेसेसरी भार पड़ता है, क्योंकि वो छोटे छोटे जो मरीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा समय खपा लेते हैं और जो गंभीर रोग के लोग रोगी होते हैं उनके ऊपर विशेष ध्यान नहीं दे पाते हैं या कम ध्यान दे पाते हैं। तो इसलिए दिल्ली जैसे शहर में या राजधानी में भी जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनकी अपनी बहुत महत्वपूर्ण उपयोगिता है, भूमिका है।
भूमिका। बिल्कुल।
इसके अलावा भी दिल्ली में बहुत सा स्लम एरिया है, तो स्लम एरिया में भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भूमिका हो सकती है और उन क्षेत्रों में भी उनकी भूमिका हो सकती है जिन क्षेत्रों में जो लोग बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में नहीं जा सकते हैं, उनकी पेइंग कैपेसिटी कम है, तो वैसे लोगों को मोटिवेट करके सही जगह पर ले जाना, उनके कार्य को फैसिलिटेट करना, ये कार्य हमारे ग्रामीण चिकित्सक कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। और सर सबसे बड़ा जैसे स्वच्छता के बारे में वो लोग बहुत ज़्यादा जागरूक कर सकते हैं लोगों को, क्योंकि एक वही लोग होते हैं जो उन लोगों के साथ जुड़े हुए हैं और स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्योंकि स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी दे सकता है, बता सकता है स्वच्छता आपके स्वास्थ्य को बनाए रखने में किस तरह से मदद कर सकती है, तो अपना आसपास का वातावरण कैसे स्वस्थ रखना है, स्वच्छ रखना है, व्यक्तिगत स्वच्छता आपको कैसे मेंटेन करनी है, तो वो सब भी एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता बता सकता है।
ना स्वच्छता, टीकाकरण, गर्भवती महिलाओं का देखभाल, उनके सही जगह पर पहुंचाना, उनका पोस्ट ऑपरेटिव केयर, ये सब चीज़ों में पट्टी करना, ये सब छोटी छोटी कितनी चीज़ें हैं जो काम करके वो कुछ पैसा कमा भी सकते हैं और हेल्थ डिपार्टमेंट के बड़े हॉस्पिटल्स के लोड को कम कर सकते हैं।
टीकाकरण, हाँ जी, की देख रेख कैसे करनी है। हम्म। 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 जो हम्म। कम कर सकते हैं, हाँ जी।
तो यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट जो बात मेरे को जो समझ आती है, मुझे लगता है कि एक तो सबसे बड़ा मेट्रो सिटीज़ में भी जहाँ हम समझते हैं कि स्वास्थ्य विभाग जो है वो पूरी तरह से सक्षम है सक्षम है और सरकार भी बहुत सारा काम कर रही है नो डाउट, लेकिन उस लोड को कम करने में स्वास्थ्य कार्यकर्ता की बहुत बड़ी भूमिका यहाँ पर होती है। साथ में जो लोग पेइंग कैपेसिटी जिनकी बहुत कम है वो लोग भी इनके माध्यम से छोटी छोटी बीमारियों को लेकर के, पेट में दर्द है, थोड़ा सा फीवर हो गया, हल्का कोल्ड कफ हो गया, इन चीज़ों को लेकर के, क्योंकि स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पास में कुछ आयुर्वेदिक और कुछ प्राकृतिक जानकारियाँ भी हैं, योग के माध्यम से और भी चीज़ों के माध्यम से वो उन चीज़ों पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है इनके लिए। और तीसरी बात, जैसा कि आपने बताया कि हॉस्पिटल्स में जो भारी भरकम भीड़ होती है और गंभीर पेशेंट वहाँ होते हैं, तो उन पे भी उनको पूरा ध्यान देने में वो समर्थ होंगे। तो मेट्रो सिटीज़ में भी, चाहे वो दिल्ली हो, कोलकाता हो, चाहे मुंबई हो, उन जगहों पर भी वास्तव में ऐसे ट्रेंड हेल्थ वर्कर्स यानी प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की वास्तव में स्वास्थ्य विभाग को आवश्यकता है। स्वास्थ्य विभाग इनको डायरेक्टली रिक्रूट भी कर सकता है और स्वास्थ्य विभाग इनके माध्यम से, इनकी सहायता से अपने स्वास्थ्य को पूरी तरह से ठीक रख सकता है, बढ़िया रख सकता है जनता की हेल्थ।
ये ये एक और काम भी हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। जैसे बहुत से गाँव से लोग आते हैं बड़े अस्पतालों में, उन्हें पता नहीं चलता है मुझे कहाँ जाना चाहिए, कहाँ पैथोलॉजी लैब है, कहाँ एक्सरे कराना है, कहाँ एमआरआई, कहाँ सीटी स्कैन, कहाँ ओपीडी देखना है, कहाँ इंडोर में भर्ती होते हैं मरीज़। इन चीज़ों की जानकारी गाँव के लोगों को नहीं रहती है और वो परेशान, इन चीज़ों में ही बहुत से परेशान रहते हैं। हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता इस काम को फैसिलिटेट करके उनके काम को आसान बना सकते हैं और उनके लिए उपयोगी हो सकते
यहाँ एक और इम्पोर्टेंट बात हम आपसे जानना चाहेंगे कि आजकल चूँकि वर्षा का समय भी है और न केवल बिहार में बल्कि उत्तर प्रदेश का जो वेस्टर्न पार्ट है, इधर महाराष्ट्र में भी इस बार काफ़ी बारिश हुई है, जहाँ पर बहुत त्रासदी एक तरह से आ गई है। गुजरात और ये सब जो केरल है, इनमें बहुत बारिश होने की वजह से बहुत सारी बीमारियों से संबंधित और बहुत सारी चीज़ें इस तरह की अस्त व्यस्त हो गई हैं।
केरल में।
तो जन स्वास्थ्य कार्यकर्ता हमारी जो जो बीमारियाँ हैं या जिन पर वो कंट्रोल कर सकते हैं, जिन चीज़ों पर वो अपना प्रबंधन कर सकते हैं, उसके बारे में एक बार doctor D C Mishra sir और चर्चा करें।
हैं। इस पर थोड़ी चर्चा पहले हुई भी है, थोड़ा उसको और विस्तार करते हैं।
जी। जी।
जैसे कहीं कोई क्षेत्र में बाढ़ आई या अन्य आपदा जैसे भूकंप है, बाढ़ है, आग लगने की घटना है, ऐसी स्थिति में अचानक बड़े लेवल पे जब कम होता है, खासकर अभी तो बाढ़ का क्षेत्र है, तो उस क्षेत्र में जा कर के वो उपलब्ध हो सकते हैं। अच्छा, अगर हम खोजेंगे कि चिकित्सक सब जगह उपलब्ध हों तो इतने चिकित्सक कहाँ हैं कि वहाँ पे सब जगह जा कर के उपलब्ध हों। भारत में पेशेंट और डॉक्टरों का रेशियो बहुत कम है, यानी ज़्यादा मरीज़ कम डॉक्टर। तो ऐसी स्थिति में वो हर जगह पर आप चिकित्सक उपलब्ध नहीं करा सकते हैं, लेकिन ख़ास जगह पर चिकित्सक उपलब्ध करा सकते हैं और पूरी भारी भरकम भीड़ को कम कर सकते हैं। इसमें हमारी स्वास्थ्य कार्यकर्ता अपनी भूमिका अदा कर सकते हैं। वो उन क्षेत्रों पर जाएंगे, जाने के बाद जो लोग बीमार हुए हैं, जो और जो बीमारियां आने वाली हैं, जो महामारी बाढ़ के बाद आया करती है प्रायः, तो उन बीमारियों को वो जान करके उससे बचने के उपाय बचा सकते हैं। जैसे जो ख़राब अनाज हो गया है उसका उपयोग न करें, जो सरकार से मिल रही है खाने पीने की सामग्री उसको उपलब्ध कराने में मदद कर सकते हैं, जो दवाइयाँ, जो ये सब चीज़ें चिकित्सक से पूछ करके वहाँ पे ला सकते हैं। चिकित्सकों ने जो सलाह दिया है उन सलाहों को पालन करने में और लोगों को जानकारी देने में मदद कर सकते हैं। जो जैसे मान लिया कि किसी को कॉलरा हो गया, किसी को चमड़े की बीमारी हो गई, किसी को और पेट की दूसरी बीमारी हो गई, किसी को बुखार आ गया, कोई इंट्रिक फीवर से परेशान है, या इस तरह की अनेकों बीमारी, सूची लंबी हो सकती है। तो इन सब बीमारियों को पहचान करके कि ये बीमारी इस तरह की बीमारी है, इसको जांच की ज़रूरत है, इसको जांच की ज़रूरत नहीं है, इसे इन दवाइयों को पहले दे करके देखें, मलेरिया है, डेंगू है, ये सब चीज़ें तो ऐसे समय में ही फैलती है। इनको पहचान करके इन्हें किसको तुरंत अस्पताल की ज़रूरत है उसको वहाँ पर भेज दिए, जिसे अस्पताल की ज़रूरत नहीं है, कुछ छोटे मरहम पट्टी, चोट लग गया है, ये है, इन चीज़ों को पट्टी मरहम पट्टी करके दवाइयाँ दे करके घर पे रख दिए, घर पे रख करके इलाज किए। इस तरीके से एक बहुत बड़ा लोड जो अचानक डॉक्टरों के ऊपर पड़ने वाला होता है, हमारे हेल्थ सेंटर पर पड़ना होता है, उस चीज़ों को वो कम कर सकते हैं। कमी नहीं, बहुत कम कर सकते हैं इन चीज़ों को। फिर अस्पताल से दिखाने के बाद भी जब घर पे मरीज़ जाता है तो वो सही से उसका दवाइयों का पालन अनुपालन कर रहा है कि नहीं, जो परहेज बताया गया उसका कर रहा है या नहीं, इसकी भी मॉनिटरिंग वो कर सकता है। अपने गांव में, हर गांव में एक दो अगर स्वास्थ्य कार्यकर्ता है तो अपने गांव में इन चीज़ों को घूम घूम करके इन चीज़ों को देख सकते हैं, कर सकते हैं और हमारे देश के स्वास्थ्य कार्यक्रम को आगे बढ़ने में मदद कर सकते हैं, परेशानियों को हटा सकते हैं। एक लुब्रिकेशन जो कहते हैं ना, किसी मशीन में लुब्रिकेशन, तो ये लुब्रिकेशन का काम कर सकते हैं।
हाँ, बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही सही शब्दों में ये बताया और बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपने हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को तथा अन्य जो लोग इससे संबंधित हैं, स्वास्थ्य विभाग, हमारे देश के सरकार जो भी हैं, राज्य सरकार, उन सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और ये किसी को भी बिल्कुल भी ज़रा भी भ्रम नहीं होना चाहिए। स्वास्थ्य कार्यकर्ता वास्तव में बहुत देश के बड़ी स्वास्थ्य व्यवस्था में एक बड़ा काम कर सकते हैं, एक बड़ी भूमिका अपनी अदा कर सकते हैं और इसकी भूमिका के लिए सरकार ने योजनाएं बनाई हैं, क्योंकि सरकार चाहती है कि हर व्यक्ति तक जो स्वास्थ्य है, जो उनका लक्ष्य है, वो उनको मिलना चाहिए, पहुंचना चाहिए। हर व्यक्ति को स्वास्थ्य है, ऐसा सरकार का मानना है और ये इसको पूरा करने के लिए सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। ये सरकार के लिए वास्तव में प्रशंसा की बात भी है। लेकिन यदि हम सब मिलकर के काम करें और राज्य सरकारें भी इस पर ध्यान दें, जो प्लेटफॉर्म सरकार तैयार कर रही है उस प्लेटफॉर्म पर स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को साथ लेकर के यदि आगे बढ़ा जाएगा तो निश्चित रूप से हमें स्वास्थ्य के क्षेत्र में एक बड़ी कामयाबी हमको मिलेगी, जो कि भारत देश के लिए एक बड़ी कामयाबी होगी। मैं डॉक्टर डी सी मिश्रा जी का बहुत बहुत स्वागत के साथ साथ उनका धन्यवाद करता हूं अब। और मुझे अच्छा लगा कि डॉक्टर डी सी मिश्रा चूँकि हमारे इस पाठ्यक्रम से संबंधित भी हैं और आप इसके संपादन में भी रहे हैं, इसके प्रशिक्षण कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़े रहे हैं। डॉक्टर निधि गर्ग भी हमारे साथ में इस कार्यक्रम में जो है जुड़ी रही हैं। वो जानती हैं कि मतलब किस तरह से स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के साथ उनको प्रशिक्षण देना है, क्या-क्या चीज़ें उन्हें बतानी है। तो आपको एक-एक यूनिट करके जो है वो एक-एक जानकारी आपको दी जा रही है ताकि आप पूर्ण तरह से प्रशिक्षित हों और आपकी प्रॉपर एग्ज़ाम यानी परीक्षा हो रही है, उस परीक्षा में आपको सफल भी होना है। तीनों पेपर आपके थ्योरी के हैं, उसमें आपको सफल होना है और प्रैक्टिकल में जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है वो आपकी पी एस सीज पर हो रही है, जहां आपको चिकित्सक जो हैं वो प्रॉपर ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो आप ढंग से ट्रेनिंग लें, पूरी तरह से ट्रेनिंग लें और देश के इस स्वास्थ्य को संभालने में यानी नेशनल हेल्थ को संभालने में अपना पूरा सहयोग दें। जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार।